इस चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।
मश्क़ी सवालात 20। इसमें पहला सवाल है, ख़त ए सी और ख़त बी डी एक दूसरे को नुक्ता पी पर ख़ता करते हैं, है ना। ये शक्ल आपकी दरसी किताब में भी दी हुई है, उसको भी गौर से देखिए। ख़त ए सी और ख़त बी डी एक दूसरे को नुक्ता पी पर ख़ता करते हैं। Measurement of angle A P D, A P D यानी ज़ाविया ए पी डी की पैमाइश सैंतालीस दर्जे है, सैंतालीस दर्जे हैं। तो ज़ाविया ए पी बी है ना, यहाँ पर ए पी बी इस ज़ाविये की, ज़ाविया B P C, B P C इस ज़ाविये की और ज़ाविया C P D, C P D यानी इस ज़ाविये की पैमाइश हमको मालूम करना है। देखिए यहाँ पर हम शुरुआत करते हैं ज़ाविया बी पी सी से, है ना। मुतक़ाबिला ज़ाविये हम जानते हैं, मुतक़ाबिला ज़ाविये ज़ाविया ए पी डी है ना, ए पी डी। हम ए पी डी इसलिए ले रहे हैं क्योंकि ए पी डी की पैमाइश हमारे पास पहले से दी हुई है ना। इसका मुतक़ाबिला ज़ाविया बी पी सी है, बी पी पी सी है, इसलिए चूँकि ये मुतक़ाबिला ज़ाविया है इसलिए measurement of angle B P C मसावी रहेगा अस्सी दर्जे। मुतक़ाबिला ज़ाविया है इसलिए measurement of angle B P C मसावी रहेगा सैंतालीस दर्जे, ठीक है। अब शक्ल में जाविया बी पी सी है ना, जाविया बी पी सी और जाविया सी पी डी है ना, जाविया सी पी डी, ये दोनों खत्ती जोड़ी के जाविये हैं। कौन से? खत्ती जोड़ी के जाविये है ना। इसलिए इस जाविये की इस जाविये की है ना, इस जाविये की और इस जाविये की पैमाइश मैं लिखता हूँ एम एम मेजरमेंट, दोनों का मजमुआ 180 दर्जे होगा, है ना। लेकिन हम यहाँ जानते हैं कि बी पी सी की पैमाइश सैंतालीस दर्जे है, उसकी कीमत रख दी, जमा measurement of angle C P D मसावी 180 दर्जे यहाँ पर जैसे वैसे, ठीक है। दोनों जानिब से सैंतालीस मनफी करने पर, है ना, ये सैंतालीस जमा measurement of angle C P D इधर से मनफी सैंतालीस दर्जे किया और ये 180 में से मनफी सैंतालीस दर्जे किया, तो ये सैंतालीस जमा या मुस्बत और ये मनफी सैंतालीस कट हो जाएगा। इसको मैं यहाँ पर ऊपर लिखता हूँ, measurement of angle C P D मसावी 180 मनफी सैंतालीस, दस में सात गए तीन, सात में से चार गए तीन, एक का एक बाकी, तो सी पी डी 133 दर्जे रहेगा, है ना। लेकिन जाविया सी पी डी और जाविया बी पी ए या A P B, A P B, ये दोनों जाविये मुतक़ाबिला जाविये हैं, मुतक़ाबिला जाविये हैं। इसलिए measurement of angle A P B मसावी, चूँकि सी पी डी 133 है तो A P B, A P B भी 133 दर्जे होगा। तो मैं यहाँ पर इनकी पैमाइश लिखता हूँ, ए पी बी 133 दर्जे, बी पी सी हमने मालूम किया, बी पी सी यहाँ पर 47 दर्जे और सी पी डी 133 दर्जे, सी पी डी 133 दर्जे।
सवाल नंबर दो, ख़त पी क्यू और आर एस एक दूसरे, सवाल नंबर दो, ख़त पी क्यू और ख़त आर एस एक दूसरे को नुक्ता एम पर ख़ता करते हैं। ख़त पी क्यू और आर एस एक दूसरे को नुक्ता एम पर ख़ता करते हैं। Measurement of angle P M R, P M R ये वाला जाविया एक्स दर्जा हो तो जाविया P M S, P M S zaviye S M Q, S M Q zaviya Q M R, Q M R ये वाला जाविया, इनकी पैमाइश हमको मालूम करना है। देखिए गौर से शक्ल में जाविया पी एम आर और जाविया एस एम क्यू, जाविया एस एम क्यू ये दोनों मुतक़ाबिला जाविये हैं। कौन से जाविये हैं? मुतक़ाबिला जाविये, है ना। इसलिए measurement of angle S M Q मसावी एक्स दर्जे होगी, क्योंकि मुतक़ाबिला जावियों की पैमाइश मुतमासिल होती है। ठीक है, तो एस एम क्यू की मैं पैमाइश यहाँ पर लिखता हूँ एक्स दर्जे हमने मालूम कर लिए। अब हमें मालूम करना है जाविया P M S, P M S. अगर हम शक्ल को गौर से देखें तो जाविया आर एम पी, जाविया आर एम पी और जाविया पी एम एस, है ना, पी एम एस, जाविया पी एम एस ये खत्ती जोड़ी के जाविये हैं ना। कौन से? खत्ती जोड़ी के जाविये हैं। इसलिए हम लिख सकते हैं कि जाविया पी एम आर है ना, measurement of angle P M R जमा measurement of angle P M S, P M S zaviya P M S मसावी 180 दर्जे। ठीक है, तो मैं यहाँ लिखता हूँ 180 दर्जे मसावी पी एम आर की पैमाइश क्या थी? पी एम आर की पैमाइश एक्स दर्जे थी जमा measurement of angle P M S हमको पता नहीं है, इसलिए हम इसको वैसे ही लिखते हैं। अब यहाँ पर तरफैन में से एक सौ, तरफैन में से एक्स मनफी करने पर, ठीक है, तो एक्स मनफी एक्स जमा ये measurement of angle P M S मैं लिखता हूँ। तो ये मनफी एक्स और ये मुस्बत एक्स मनफी हो जाए, ज़ीरो हो जाएगा, है ना। तो ज़ीरो जमा measurement of angle P M S, तो मैं ज़ीरो यहाँ पर नहीं लिखता, direct measurement of angle P M S लिखता हूँ और ये 180 मनफी एक्स दर्ज रहेगा, ठीक है। यहाँ पर measurement of angle P M S X मनफी 180 मनफी एक्स आ गया है ना, यहाँ पर 180 मनफी एक्स, लेकिन जाविया पी एम एस और जाविया Q M R, Q M R ये मुतक़ाबिला zaviye है, है ना, मुतक़ाबिला zaviye हैं, इसलिए measurement of angle Q M R measurement of angle P M S के बराबर रहेगी। लेकिन पी एम एस की पैमाइश हमको पता है 180 मनफी एक्स दर्जे है, ठीक है, इसलिए हम इनकी कीमतें यहाँ पर लिखते हैं। Measurement of angle Q M R है, measurement of angle Q M R मसावी 180 मनफी एक्स, और पी एम एस क्या था, पी एम एस ये भी 180 दर्जे हमको यहाँ पर हासिल हुआ था।